हेलो दोस्तों, welcome to the Lotus Point. आज इस video में हम सीखेंगे hyperlink, Bookmark और Cross Reference के बारे में। तो हम चलते हैं MS Word में, इंसर्ट में जाएंगे। यहाँ पे देखिए ये सारी चीज़ें हम सीख चुके हैं और लास्ट video में ऑनलाइन वीडियो कैसे इंसर्ट करते हैं इसके बारे में भी हमने डिटेल में सीखा है। आज हम सीखेंगे hyperlink. यहाँ पे इसको लिंक को hyperlink भी कहते हैं, Bookmark और Cross Reference, इन तीनों के बारे में आज हम इस video में सीखने वाले हैं। अगर आपको ये नहीं आते हैं कि कैसे हम इसको सेट करते हैं तो आप हमारे video के अंत तक जरूर बने रहिए, हम आपको इसके बारे में पूरा डिटेल से समझाने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले हम सीखते हैं hyperlink के बारे में। Hyperlink क्या होता है कि हमें कोई डॉक्यूमेंट में क्विक एक्सेस करना है, या कोई वेब पेज हो, फाइल हो, हमारा कोई डॉक्यूमेंट हो, या फिर हमारा कोई वीडियो हो, उसको हमें लिंक करना है यहाँ पे, तो हम hyperlink का यूज कर सकते हैं। और अगर हमें इसी डॉक्यूमेंट में भी अगर कोई सेक्शन में जाना है तो भी हम hyperlink का यूज कर सकते हैं। तो देखिए कैसे करते हैं। हेडिंग को ही अगर हमें लिंक करना है तो हम इसकी हेडिंग को सेलेक्ट करेंगे, या कोई वर्ड को लिंक करना है, जैसे सपोज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, इसको हमें लिंक करना है तो हम यहाँ पे इसको सेलेक्ट करेंगे पहले इस तरीके से, और उसके बाद लिंक में जाएंगे। उसके बाद आपको किससे इसको रिलेट करना है, आपको कोई फोल्डर से करना है तो आप यहाँ पे फोल्डर चूज कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए हमारे पास ऑप्शंस आते हैं एग्जिस्टिंग फाइल और वेब पेज। आपके पास पहले से जो कोई फाइल है उससे कुछ लिंक करना चाहते हैं या कोई वेब पेज से लिंक करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे करंट फोल्डर है, ब्राउज पेजेस है जो आप पहले से यहाँ पे कोई सर्च कर चुके हो, रिसेंट फाइल्स है, ये सारी फाइल्स आपके यहाँ पे आ जाएगी। अब यहाँ पे प्लेस इन दिस डॉक्यूमेंट, अगर आपको इसी डॉक्यूमेंट की कोई हेडिंग में डालना है, ये हमारे इसी डॉक्यूमेंट की हेडिंग्स है सब, तो इन सब में अगर कोई लिंक करना है तो आप इनसे भी क्लिक करके यहाँ पे चूज कर सकते हैं, सेलेक्ट कर सकते हैं, और जैसे ही आप सेलेक्ट करेंगे वहां पे ये लिंक आ जाएगा। अगर आपको कोई क्रिएट न्यू डॉक्यूमेंट बनाना है तो आप यहाँ पे कोई डॉक्यूमेंट का नाम लिख के और ये आपके डेस्कटॉप में सेव करना है या कहाँ सेव करना है वो यहाँ पे आप जाके सेटिंग कर सकते हैं। आपको ईमेल एड्रेस डालना है तो यहाँ पे आप ईमेल एड्रेस डाल सकते हैं, सब्जेक्ट डाल सकते हैं और यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ये सारे ऑप्शंस हैं हमारे पास, उन सबको हम यहाँ पे लिंक कर सकते हैं। तो हम सबसे पहले जैसे सपोज हमें यहाँ पे Lotus Point की पीपीटी यहाँ पे सेव करनी है, इसको लिंक करना है, तो हम ओके करेंगे और यहाँ पे देखिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, यहाँ पे ये इसका कलर चेंज हो गया है और यहाँ पे ये लिंक भी आपको शो हो रहा है। तो यहाँ पे आपको सिंपली देखिए एक सजेशन आ रहा है, कंट्रोल प्लस क्लिक करना है, ये ऑटोमेटिकली आपकी पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन ओपन हो जाएगी। तो आप क्या करेंगे, कंट्रोल प्लस क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पे आपकी पावर पॉइंट ओपन हो गया है, जो हमने पिछले video में चार्ट डिजाइन सीखा था।
वही हमारी पावर पॉइंट ओपन हो गई है। ऐसे ही आप यहाँ पे कोई फोल्डर, कोई डॉक्यूमेंट, इसी डॉक्यूमेंट की कोई हेडिंग पे जाना है तो वैसे भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। सपोज हम इसको एक बार रिमूव कर देते हैं, यहाँ पे राइट क्लिक जाएंगे, यहाँ पे देखिए यहाँ पे भी हमारे पास ऑप्शन आते हैं edit, open hyperlink, copy hyperlink, remove hyperlink, इस तरीके से। तो हम एक बार रिमूव कर देते हैं, हमने रिमूव कर दिया। अब सपोज हमें इसी डॉक्यूमेंट की कोई हेडिंग में जानी है, इसको हेडिंग को लिंक करना है, तो हम क्या करेंगे, लिंक में जाएंगे, इस पे आएंगे प्लेस इन दिस डॉक्यूमेंट, इस पे कोई भी हेडिंग जो आपकी हेडिंग सेलेक्ट की हुई है वो यहाँ पे चूज कर लेंगे। सपोज हमें नेशनल सिक्योरिटी पे जाना है तो हम इसको सेलेक्ट करेंगे और ओके कर देंगे तो ये आ जाएगा। अब हम इस पे कंट्रोल प्लस क्लिक करेंगे तो हम उस हेडिंग पे आ जाएंगे ऑटोमेटिकली। इस तरीके से आप यहाँ पे कोई भी चीज यहाँ पे लिंक कर सकते हो। तो सपोज अगर हमें वापस कुछ एडिट करना है इसमें, तो हम यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे और एडिट hyperlink पे जाएंगे, तो यहाँ पे वापस कोई और चूज कर सकते हो दूसरा। अगर आपको रिमूव करना है तो यहाँ पे भी एक ऑप्शन आता है रिमूव लिंक, और दूसरा यहाँ पे आप चूज कर सकते हो। इस तरीके से हम अपने डॉक्यूमेंट के अंदर कोई अगर लिंक करना है या कोई folder, PPT, document, PDF, Word, web page आपको अगर कुछ इंसर्ट करना है इसके, सपोज आपने इस पे क्लिक किया और वेब पेज ओपन हो गया, आपको अगर कोई वेब पेज को लिंक करना है, यूट्यूब चैनल को लिंक करना है या यूट्यूब वीडियोस को लिंक करना है, तो आप इस तरीके से hyperlink से यहाँ पे लिंक कर सकते हैं। ऑनलाइन वीडियोस में हमने क्या देखा था कि यहाँ पे हम ऑनलाइन वीडियो इंसर्ट कर सकते हैं, और hyperlink से क्या है, हम कोई टेक्स्ट के अंदर लिंक डाल देते हैं और उस पर क्लिक करने से हम वीडियो पे चले जाते हैं। जैसे सपोज चार्ट डिजाइन यहाँ पे लिख दिया और फिर हम सीधा यहाँ पे चार्ट डिजाइन के वीडियो में चले गए, यहाँ पे चार्ट डिजाइन का वीडियो हमने डाल दिया यहाँ पे लिंक में। तो इस तरीके से ये डिफरेंट है ऑनलाइन वीडियो से। अगर हमें लिंक ही डालनी है, हमें वीडियो इंसर्ट नहीं करना है, तो हम hyperlink को चूज करेंगे यहाँ पे। अगर हमें कोई वीडियो डालना है, इंसर्ट करना है, जैसे दिख रहा है वहां पे वैसे कुछ बताना है, तो हम यहाँ पे ऑनलाइन वीडियोस चूज कर सकते हैं। तो अब हम वापस अपनी पोजीशन पे आ जाते हैं, राइट। अब हम चलते हैं Bookmark में। Bookmark में यहाँ पे जैसे ही हम ओपन करेंगे तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन आता है ऐड, डिलीट, गो टू और ये सारे। तो अब इसमें क्या करना है, सपोज आपको कोई Bookmark करना है। Bookmark का क्या अर्थ हुआ कि आपको सपोज कोई पैराग्राफ, कोई हेडिंग या फिर कोई वर्ड आपके डॉक्यूमेंट को Bookmark करना है, ताकि आप अगर वापस उसको चूज करें सीधा उस पे पहुंच जाएं। सपोज आपकी बहुत बड़ी डॉक्यूमेंट्स है और आपको अब याद नहीं है कि अब मैं कहाँ, ये वाला पोर्शन मेरा कहाँ लिखा हुआ है, और आप उसको फ्यूचर के लिए याद रखने के लिए आप Bookmark करना चाहते हो, आपको ढूंढना नहीं पड़े, आप Bookmark से सीधा उस सेक्शन या उस हेडिंग पे चले जाओ या उस वर्ड पे चले जाओ।
तो उसके लिए हम Bookmark यूज करते हैं। जो जो चीजें आपके बुक में इंपॉर्टेंट है उनको आप मार्क करके रख सकते हैं, इसके लिए ये Bookmark यूज किया जाता है। लिंक में क्या होता है कि आप यहाँ पे कोई वर्ड पे लिंक डाल देते हैं, डॉक्यूमेंट्स में भी थोड़े चेंजेस हो जाते हैं। जैसे हमने यहाँ पे लिंक किया था तो हमारा कैसे ये कलर चेंज हो गया, राइट। और यहाँ पे ऊपर में ये लिंक भी दिखा रहा है। लेकिन अगर हम Bookmark करेंगे तो यहाँ पे हमारे डॉक्यूमेंट में कोई चेंजेस नहीं आएँगे। जैसे सपोज चैप्टर वन का ये पैराग्राफ मुझे Bookmark करना है तो मैं सीधा Bookmark पे क्लिक करूँगी और यहाँ पे नाम दे दूँगी क्वालिटी, यहाँ पे मैं ऐड कर दूँगी, तो ये Bookmark हो गया यहाँ पे ये पूरा पैराग्राफ। अब सपोज मैं कहीं और जाती हूँ और Bookmark करती हूँ। सपोज ये हेल्थ केयर इस हेडिंग को मैंने सेलेक्ट किया और अब इसको Bookmark करती हूँ। यहाँ पे मैंने नाम दे दिया, ऐड कर दिया, तो यहाँ पे ये Bookmark हो गया है। तो अब मैं Bookmark में जाऊँगी और देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन आते हैं, हेल्थ और क्वालिटी। तो सपोज मुझे हेल्थ पे जाना है तो मैं यहाँ पे गो टू कर दूँगी, तो मैं सीधा यहाँ पे हेल्थ केयर पे आ गई। अगर मुझे वापस क्वालिटी में जाना है तो मैं यहाँ पे क्वालिटी में चले जाऊँगी। यहाँ पे ये अल्फाबेटिकल ऑर्डर में यहाँ पे सेव हो रहा है। अब अगर आपको इसको डिलीट करना है तो आप यहाँ पे डिलीट कर देंगे, ये ऐसे डिलीट हो गया। अब हमारे पास एक ही रहा है और दूसरा ऐड करना है तो हम यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम Bookmark कर सकते हैं हमारे ही डॉक्यूमेंट में कहीं पे भी जाके। सपोज ये ह्यूमन है, इसको मुझे Bookmark करके रखना है, यहाँ पे कर दिया और ऐड कर दिया। कुछ भी चेंजेस हमारे डॉक्यूमेंट में दिखाई नहीं दे रहा है, ये एज इट इज ही है। बट हम Bookmark को ओपन करेंगे, यहाँ पे हमने कितने Bookmark करके रखे हैं वो यहाँ पे सारी डिटेल लिस्ट आ जाएगी और उस पे जो हमें सेलेक्ट करना है वो हम यहाँ पे सेलेक्ट करके गो टू में चले जाएँगे तो हम ऑटोमेटिकली उस जगह पहुँच जाएँगे। फिर हम क्लोज कर देंगे तो ये Bookmark हो गया इस तरीके से। अब ये Bookmark करना हमने सीख लिया है। इस Bookmark करने के बाद हम और भी बहुत सारी चीजों के एडवांटेजेस ले सकते हैं। हम इसी Bookmark को यूज करके हम मल्टीपल टेबल्स भी बना सकते हैं, हर चैप्टर की अलग-अलग टेबल्स बना सकते हैं और भी बहुत सारे यूजेस हैं Bookmark के, तो वो भी हम अपने एडवांस वर्ड में सीखेंगे कि इसको कैसे यूज करते हैं। तो अभी सिंपली हम Bookmark कैसे करते हैं वो हमने इस video में सीख लिया है। हम जब मल्टीपल टेबल्स कैसे बनाते हैं इसके बारे में समझाएँगे तो ये Bookmark बहुत यूजफुल होने वाला है वहां पे, क्योंकि आप इस Bookmark का यूज करके मल्टीपल टेबल्स बना सकते हैं। अब हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन आता है Cross Reference. Cross Reference भी hyperlink की तरह ही है बट थोड़ा डिफरेंट है। तो इसमें क्या होता है चलिए सीखते हैं। तो इसको सीखने के लिए पहले हम चैप्टर के इनिशियल में जाते हैं। सपोज इनिशियली यहाँ पे Cross Reference देते हैं।
तो अब हम Cross Reference में जाएंगे। यहाँ पे जैसे ही हम Cross Reference ओपन करते हैं, यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन आता है रेफरेंस टाइप। तो यहाँ पे हमारे पास रेफरेंस है बहुत सारे, जैसे सपोज नंबर्ड आइटम है, ये हमने सेलेक्ट करके नहीं रखा है तो इसलिए नहीं आ रहा है। हेडिंग है, हेडिंग हमने बना के रखी है तो वो हेडिंग्स है। Bookmark है हमारे पास, जैसे अभी हमने बनाया था। फुटनोट, अगर हमने कोई फुटनोट डाला है डॉक्यूमेंट में उसकी लिस्ट आ जाएगी। एंड नोट डाला है तो उसकी लिस्ट आ जाएगी। इक्वेशन अगर कहीं डाला है वो आ जाएगी। फिगर अगर डाला है तो वो सब आ जाएगा। टेबल अगर हमने यहाँ पे कुछ इंसर्ट किया है तो वो सारी टेबल्स भी यहाँ पे आ जाएगी। तो अभी हम हेडिंग में चलते हैं क्योंकि अभी हमारी हेडिंग सारी सेट की हुई है वर्ड फाइल में। और अगर आपको पता नहीं कि कैसे हेडिंग सेट करते हैं तो आप हमारे होम टैब वाला वीडियो ज़रूर देखिएगा, उसमें हमने बताया है कि हेडिंग को आप कैसे सेट कर सकते हैं। क्योंकि अगर जब तक आप हेडिंग सेट नहीं करेंगे तब तक आपके यहाँ पे हेडिंग्स में नहीं आएगा, दिखाएगा। आप सिर्फ टाइप कर दिया, लिख दिया और उसका कलर चेंज कर दिया या बोल्ड इटैलिक्स वगैरह कर दिया, आपके डॉक्यूमेंट्स में लग रहा है कि ये हेडिंग है, बट एग्जैक्टली जब तक आप सेट नहीं करेंगे प्रॉपर तरीके से तब तक हेडिंग में ये दिखाएगा नहीं हमारे डॉक्यूमेंट्स में। इसीलिए आप जब भी अपना कोई डॉक्यूमेंट बनाते हैं तो उसके लिए आप systematic way से चलिए, हेडिंग सेट कीजिए, टाइटल सेट कीजिए, Bookmark सेट कीजिए, तो ये सारे टूल्स और ऑप्शंस हम इजीली यूज कर पाएंगे। तो अगर आपको नहीं आता है तो आप हमारा होम टैब वाला वीडियो जरूर देखिएगा, उसमें हमने डिटेल में समझाया है। अब हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन आता है insert reference to heading text, page number, heading number या हेडिंग नंबर नो कॉन्टेक्स्ट। तो आपको क्या देना है, हेडिंग का सिर्फ टेक्स्ट देना है तो आप हेडिंग टेक्स्ट चूज कर लेंगे। आपको सिर्फ पेज नंबर डालना है, यहाँ पे जो हेडिंग वहां पे है उसका पेज नंबर आएगा। आपको सिर्फ हेडिंग नंबर देना है तो आपने जो हेडिंग नंबर चूज किया है वन टू थ्री फोर जो है आपका वो नंबर आएगा यहाँ पे। Heading number no context, heading number full context, तो हमें क्या देना है, तो यहाँ पे हम सेलेक्ट कर लेंगे जो हमें देना है। तो हमने सपोज हेडिंग टेक्स्ट को सेलेक्ट किया है और यहाँ पे इंसर्ट कर दिया है, तो देखिए हमारी ये हेडिंग आ गई है। ऐसे ही हम दूसरी हेडिंग को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे एक इंटर दे देते हैं और यहाँ पे हम इंसर्ट कर देंगे, तो ये दूसरी हेडिंग आ गई और फिर इंटर दे देंगे और तीसरी हेडिंग डालेंगे। तो इस तरीके से हम सारी हेडिंग यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। और अब क्या है, ये सारी हेडिंग सपोज हमारी यहाँ पे आ गई है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, कंट्रोल प्लस क्लिक करेंगे, तो इस तरीके से हम यहाँ पे ये पहुंच जाते हैं
Cross Reference के थ्रू।
तो इस तरीके से हमने Cross Reference को एक तरीके से हमने जाना। तो चलिए अब हम इसका दूसरा तरीका भी समझ लेते हैं। सपोज यहाँ पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लिखा हुआ है, इसको हम सेलेक्ट करते हैं और यहाँ पे क्या करेंगे, हम कोई हेडिंग या कोई चूज कर लेंगे। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को हम यहाँ पे सेलेक्ट किया और Cross Reference पे जाएंगे।
और अब क्या करेंगे, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की जगह हम यहाँ पे इंटेलिजेंस डाल देंगे। तो यहाँ पे हम इसको सेलेक्ट करेंगे और फिर आपको यहाँ पे क्या डालना है, हेडिंग टेक्स्ट डालना है, पेज नंबर डालना है, जो भी डालना है आप डाल सकते हो। सपोज हम हेडिंग टेक्स्ट ही डालना है और फिर हम इंसर्ट कर रहे हैं। तो जैसे ही हम इंसर्ट करेंगे यहाँ पे देखिए इंटेलिजेंस लिखा हुआ आ गया है। ये एक तरीके से ये नाम भी पूरा चेंज हो गया, जो यहाँ पे आना था वो आ गया। अब यहाँ पे ये लिंक हो गया है तो हम इसको कंट्रोल प्लस क्लिक करेंगे तो हम इंटेलिजेंस पे पहुँच जाएँगे। तो इस तरीके से भी आप इसको यूज कर सकते हैं। सपोज यहाँ पे आपको कोई ब्रैकेट में कुछ लिखना है तो हम क्रॉस रेफरेंस में जाएँगे और सपोज यहाँ पे क्वालिटीज ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है तो यहाँ पे इसको इंसर्ट कर देंगे। ये आ गया और इसको क्लोज कर देंगे। तो अब हम इसको कंट्रोल प्लस क्लिक करेंगे तो हम वहाँ पे पहुँच जाएँगे सीधा। इस तरीके से हम अपने डॉक्यूमेंट में अगर क्रॉस रेफरेंस कहीं पे भी देना चाहते हैं, एंड नोट्स हो गए, फुट नोट्स का हो गया, हेडिंग हो गई, किसी में भी अगर देना चाहते हैं तो आप इस तरीके से दे सकते हैं। क्रॉस रेफरेंस hyperlink के थोड़ा सिमिलर ही है बट कुछ चीजें उससे थोड़ी अलग है। क्रॉस रेफरेंस सिर्फ आपके डॉक्यूमेंट के अंदर ही काम करता है, hyperlink आपके डॉक्यूमेंट से बाहर की चीजों को भी लिंक करने के लिए यूज किया जा सकता है। तो इस तरीके से आप क्रॉस रेफरेंस का यूज करके आप end notes, foot note, heading, tables, content कहीं पे भी अगर आप कोई लिंक करना चाहते हैं तो आप क्रॉस रेफरेंस का यूज कर सकते हैं। अगर आपने आज कुछ नया सीखा है हमारे साथ तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, आपको और किस चीज़ में वीडियोस चाहिए, आपको और क्या सीखना है MS Word, एक्सेल और पावर पॉइंट किसी में भी अगर आपको कुछ सीखना है, कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं, हम उस पर भी ज़रूर वीडियोस लेके आएँगे। और आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इन सब चीज़ों का यूज़ करके प्रोफेशनली डॉक्यूमेंट को एडिट कर सकते हैं। इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.